आज की इस वीडियो में हम Economic Value Added के बारे में जानेंगे कि Economic Value Added क्या है, ऑर्गेनाइजेशन में इसको क्यों और किस तरह से इस्तेमाल किया जाता है। तो सबसे पहले अगर Economic Value Added की बात की जाए तो Economic Value Added डिफरेंस होता है बिटवीन नेट प्रॉफिट और कैपिटल चार्ज। कैपिटल चार्ज को कॉस्ट ऑफ कैपिटल भी कहा जाता है और कॉस्ट ऑफ कैपिटल वो रिक्वायर्ड रेट ऑफ रिटर्न होता है जो ऑर्गेनाइजेशन के जो सिक्योरिटी होल्डर्स हैं उनकी डिमांड होती है कि उनको इतना पे किया जाए। वो जो सिक्योरिटी होती है वो या तो डेट सिक्योरिटी भी हो सकती है और इक्विटी सिक्योरिटी भी हो सकती है। इक्विटी सिक्योरिटी हमारे पास शेयर्स वगैरह आते हैं और डेट सिक्योरिटीज में हमारे पास डिबेंचर्स आते हैं। तो ये शेयर होल्डर्स या ये जो सिक्योरिटी होल्डर्स हैं ये जितना रिक्वायर करेंगे, जितनी ज़रूरत होगी इतना कमाने की कैपिटल के ऊपर, उससे जितना ज्यादा ऑर्गेनाइजेशन ने कमाया है वो तमाम EVA होगा। Let suppose कि ऑर्गेनाइजेशन को जो चाहिए था वो फिफ्टीन थाउजेंड रुपीस का कैपिटल चार्ज चाहिए था कि इतना वो रिक्वायर कर रही है कि कमाए, लेकिन अब ऑर्गेनाइजेशन बीस हजार रुपए का नेट प्रॉफिट कमा लेती है, तो ये पांच हजार रुपए का इसमें जो डिफरेंस आया है ये इजाफी ऑर्गेनाइजेशन ने कमाया है जिसकी उसे जरूरत भी नहीं थी, तो ये जो हो जाएगा ये ऑर्गेनाइजेशन के पास Economic Value Added या EVA आ जाएगा। अब अगर बात की जाए कि ऑर्गेनाइजेशन में Economic Value Added को क्यों इस्तेमाल किया जाता है, तो ऑर्गेनाइजेशन में ये जानने के लिए कि कंपनी ने बिजनेस में पैसा लगा के या बिजनेस में फंड लगा के क्या वैल्यू जनरेट की है उस फंड से, इस चीज को जानने के लिए ऑर्गेनाइजेशन Economic Value Added का इस्तेमाल करती है। जैसे कि लेट सपोज एक कंपनी है ऑर्गेनाइजेशन के पास, सॉरी लेट सपोज एक कंपनी है कोको लिमिटेड जिसके पास इन्वेस्टमेंट है एक लाख रुपए की और कंपनी के पास जो कॉस्ट ऑफ कैपिटल है जितना उसने रिक्वायर है कमाना है, लेट सपोज के पच्चीस परसेंट उसको रिक्वायर है कि उसने कॉस्ट ऑफ कैपिटल कमाना है और कंपनी ने जितना कमाया है, मतलब कंपनी ने net operating profit let suppose कि थर्टी फाइव थाउजेंड रुपीस का कंपनी ने नेट ऑपरेटिंग प्रॉफिट कमाया है। तो अब EVA किस तरह से कैलकुलेट किया जाएगा? Economic Value Added के पहले देखा जाएगा कि कैपिटल क्या है या इन्वेस्टमेंट क्या है। तो इन्वेस्टमेंट ऑर्गेनाइजेशन के पास है एक लाख रुपए की और उसने कमाने हैं उस पर पच्चीस परसेंट, तो ऑर्गेनाइजेशन ने मतलब टोटल कितना कमाना है, पच्चीस हजार रुपए ऑर्गेनाइजेशन ने कमाने हैं। अब इस पच्चीस और इस पैंतीस हजार रुपए अब ऑर्गेनाइजेशन ने कमा लिए हैं, इतने कमाए हैं इतने कमाने थे, लेकिन अब इन दोनों के दरमियान में एक फर्क आ रहा है, एक इजाफी फर्क जो कि आ रहा है दस हजार रुपए का। मतलब कंपनी ने जो दस हजार रुपए ज्यादा कमाए हैं ये कंपनी ने इकोनॉमी, Economic Value Added की है अपने बिजनेस में।
अब ये तो हमने सिंपल कंसेप्ट को समझ लिया, लेकिन अब अगर देखा जाए कि Economic Value Added को किस तरह से कैलकुलेट किया जाता है ऑर्गेनाइजेशन में, तो Economic Value Added को कैलकुलेट करने का एक फार्मूला या एक तरीकाकार ये है कि net operating profit after tax, tax को लेस करने के बाद जो नेट ऑपरेटिंग प्रॉफिट आता है जिसको रखा जाता है कि वो शेयर होल्डर्स के दरमियान में डिस्ट्रीब्यूट हो जाए, वो वाला जो प्रॉफिट है उस प्रॉफिट में से लेस करना है इन्वेस्टेड कैपिटल में वैक को मल्टीप्लाई करके, मतलब ये इंटरेस्ट बनेगा और ये वैक हमारे पास कॉस्ट ऑफ कैपिटल ही होता है, इसको हम कॉस्ट ऑफ कैपिटल या वैक भी कह सकते हैं। ये वो एवरेज रिटर्न होता है जो ऑर्गेनाइजेशन ने अपने शेयर होल्डर्स या डिबेंचर्स होल्डर को पे करना होता है। तो उस वैक की परसेंटेज को, उस वैक के, की रेशियो को मल्टीप्लाई करना है इन्वेस्टेड कैपिटल से, और इन्वेस्टेड इस इन्वेस्टेड कैपिटल को कैपिटल एम्प्लॉयड भी कहा जाता है। तो ये जो आएगा इन्वेस्टेड कैपिटल को वैक के साथ मल्टीप्लाई करने से यहाँ पे कैपिटल चार्ज क्रिएट हो जाएगा। मतलब ऑर्गेनाइजेशन को इतना कमाना चाहिए था, लेकिन नेट ऑपरेटिंग प्रॉफिट ये बताता है कि ऑर्गेनाइजेशन ने इतना कमाया है। तो यहाँ पे जब नेट ऑपरेटिंग प्रॉफिट में से लेस कर देंगे कैपिटल चार्ज को, तो ऑर्गेनाइजेशन के पास Economic Value Added आ जाएगी। अब इसी तरह से अगर पहले बात कर लें कि कैपिटल एम्प्लॉयड या इन्वेस्टेड कैपिटल को किस तरह से कैलकुलेट किया जाता है, तो ऑर्गेनाइजेशन के पास इन्वेस्टेड कैपिटल इस तरह से कैलकुलेट हो सकता है कि टोटल एसेट्स जो दिए हुए हैं उनमें से जब करंट लाइबिलिटीज को लेस किया जाएगा तो ऑर्गेनाइजेशन के पास इन्वेस्टेड कैपिटल आ जाएगा। इसके अलावा एक और तरीका भी हमने पढ़ा था अपनी लास्ट वीडियो में एक टॉपिक में कि कैपिटल एम्प्लॉयड को किस तरह से कैलकुलेट कर सकते हैं। कैपिटल एम्प्लॉयड को बेसिकली नेट एसेट्स भी कहा जा, जाता है और इसको किस तरह से कैलकुलेट करेंगे कि जो फिक्स एसेट्स हैं, फिक्स एसेट्स वो होते हैं जो ऑर्गेनाइजेशन में एक साल से ज्यादा के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं। उन फिक्स एसेट में वर्किंग कैपिटल को ऐड करना होता है और वर्किंग कैपिटल को हमने पढ़ा था कि वर्किंग कैपिटल हमारे पास होता है current assets minus current liabilities. Working capital basically वो कैपिटल होता है जो ऑर्गेनाइजेशन इसलिए रखता है ताकि वो अपने ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस को या ऑपरेटिंग जो उसकी कैश फ्लोज हैं उसको मीट कर सके। तो ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस को मीट करने के लिए जो जो कैपिटल रखा जाता है उसे कहा जाता है वर्किंग कैपिटल। तो एक इन्वेस्टेड कैपिटल निकालने का ये तरीकाकार है, दूसरा इन्वेस्टेड कैपिटल को निकालने का ये तरीकाकार है। अब net operating profit after tax में भी कुछ एडजस्टमेंट की जाती हैं जिसके बाद net operating profit after tax को निकाला जाता है। तो अब देख लेते हैं कि net operating profit after tax या नो पैट को किस तरह से एडजस्ट किया जाता है। तो net operating profit after tax में सबसे पहली क्या एडजस्टमेंट होती है कि ऐड करने होते हैं तमाम non cash expenses. Non cash expenses वो एक्सपेंसेस होते हैं जिनमें ऑर्गेनाइजेशन के पास कैश इन्वॉल्व नहीं होता, लेकिन फिर भी वो एक्सपेंडिचर्स अकर होते हैं, एक्सपेंडिचर होते हैं।
Just like depreciation, goodwill, research and development cost. अब यहाँ पे डेप्रिसिएशन जो है ये नॉन कैश एक्सपेंस है, ये डेप्रिसिएशन पैसों की वजह से नहीं होती, लेकिन इसकी वजह से जो एसेट है उसमें कमी आ जाती है। तो ये नॉन कैश एक्सपेंस हो गया जो हम ऑपरेटिंग प्रॉफिट में से लेस करते हैं। इस ऑपरेटिंग प्रॉफिट में दोबारा से इस डेप्रिसिएशन को एड बैक करना है। नेक्स्ट जो एक्सपेंस है ये भी गुडविल का एक्सपेंस है, ये कैश बेस नहीं होता, लेकिन इसको हम एड बैक कर देते हैं, नॉन, वापस ऐड करते हैं क्योंकि ये भी नॉन कैश एक्सपेंस होता है। और दूसरा इसलिए इसको ऐड बैक करते हैं क्योंकि ये कैपिटल एक्सपेंडिचर होता है, ये ऑपरेटिंग एक्सपेंस नहीं होता। तो गलती से या ऑर्गेनाइजेशन ने अगर इसको नेट ऑपरेटिंग प्रॉफिट में से लेस किया हुआ है तो उसमें इसको ऐड बैक कर देना है। इसी तरह रिसर्च एंड डेवलपमेंट की कॉस्ट एक हैवी एक्सपेंडिचर होता है जो ऑर्गेनाइजेशन बियर नहीं कर सकता एक दफा में ही, और ये ऑपरेटिंग एक्सपेंस नहीं होता बल्कि ये भी एक कैपिटल एक्सपेंस एक्सपेंडिचर होता है, इसलिए यहाँ पर भी इसको वापस नॉन कैश एक्सपेंसेस में ऐड बैक कर दिया जाता है। नेक्स्ट एडजस्टमेंट जो होती है वो होती है प्रोविजन से रिलेटेड, के जो तमाम प्रोविजंस हैं उनको वापस ऐड बैक कर दिया जाता है। जिस तरह एसेट रिड्यूस की कोई प्रोविजन है या एक्सपेंस इंक्रीज होने की कोई प्रोविजन बनाई जाती है, जिस तरह प्रोविजन फॉर बैड डेट्स बनाई जाती है वो बेसिकली कैश एक्सपेंस तो नहीं होता लेकिन वो एक प्रोविजन है, तो वो तमाम प्रोविजंस भी लेस कर दी जाती हैं जो बैड डेट्स के लिए या किसी भी एसेट के लिए प्रोविजंस क्रिएट की जाती हैं, उन प्रोविजंस को लेस कर दिया जाता है, बेशक वो एसेट से रिलेटेड हो या एक्सपेंडिचर से रिलेटेड हो, जिस तरह यहाँ पे हमने बैड डेट्स की प्रोविजन की बात की। तो इस तरह से नेट ऑपरेटिंग प्रॉफिट को एडजस्ट किया जाता है और उसके बाद उसमें से उस इंटरेस्ट को लेस कर दिया जाता है जो इंटरेस्ट हम यहां पर इस इन्वेस्टेड कैपिटल की बेसिस पर कैलकुलेट करते हैं। जिस तरह यहां पर capital employed into cost of capital, यहां तक तो नेट प्रॉफिट था, इसके बाद यहां पर जब इसको लेस किया जाएगा तो उसके लेस करने के बाद जो फिगर आ जाएगी वो आ जाएगी Economic Value Added, क्योंकि इतना कमाना था लेकिन इतना कमा दिया ऑर्गेनाइजेशन ने, इतना कमा लिया नेट ऑपरेटिंग प्रॉफिट, तो इन दोनों के दरमियान में जो डिफरेंस आ जाएगा वो आ जाएगा Economic Value Added का। अब यहाँ पे हमने गुडविल और रिसर्च एंड डेवलपमेंट के बारे में थोड़ी सी बात की थी, लेकिन अब अगर डिटेल में गुडविल को समझें तो गुडविल को बेसिकली कैपिटलाइज किया जाता है अकाउंट, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स के मुताबिक कि गुडविल ऑर्गेनाइजेशन के पास एक इनटेंजिबल एसेट होता है, इसलिए इसको कैपिटलाइज किया जाता है। तो जिस एक्सपेंस ने कैपिटलाइज होना है उस एक्सपेंस का ऑपरेटिंग स्टेटमेंट में कोई भी काम नहीं है, लेकिन ऑर्गेनाइजेशन क्या करेगी कि सबसे पहले जो तमाम गुडविल को लेस किया गया है ऑर्गेनाइजेशन ने उस तमाम गुडविल को वापस एड बैक करेगी। मतलब जो गुडविल लेस हुई है, लेट सपोज कि दस हजार की गुडविल ऑपरेटिंग एक्सपेंस, ऑपरेटिंग इनकम में से लेस कर दी गई थी। अब इस दस हजार को वापस, अ, ऐड बैक कर देना है प्रॉफिट में, जिस तरह नॉन कैश एक्सपेंसेस में यहाँ पे हम ऐड कर रहे थे गुडविल को, तो यहाँ पे वापस पूरी गुडविल को ऐड करना है। लेकिन अब इसमें एक और जो काम करना है वो ये करना है कि इस दस हजार को राइट ऑफ करना है, मतलब हर साल इसका थोड़ा सा पोर्शन जो है वो लेस करना है ऑपरेटिंग इनकम में से। लेट सपोज कि ये जो गुडविल है ये फाइव इयर्स की है, तो अब हर साल में ये जब गुडविल को वापस ऐड बैक करेंगे तो उसके बाद दस हजार को डिवाइड कर देना है फाइव से, तो ये हमारे पास टू थाउजेंड रुपीज आ जाएगा। अब हर साल ऑपरेटिंग एक्सपे-, ऑपरेटिंग इनकम में से दो हजार रुपए को लेस करना है। तो जैसे गुडविल के लिए करना है इसी तरह से रिसर्च एंड डेवलपमेंट के लिए भी यही स्ट्रेटजी अपनानी है, क्योंकि रिसर्च एंड डेवलपमेंट भी बेसिकली कैपिटल एक्सपेंडिचर होता है जिसको नेट ऑपरेटिंग प्रॉफिट में से पहले लेस कर दिया गया होता है। लेकिन इसी तरह जिस तरह हमने गुडविल को फुल एड बैक किया था, इसी तरह तमाम गुडविल को एड बैक कर देना है, और सॉरी तमाम रिसर्च एंड डेवलपमेंट एक्सपेंडिचर को एड बैक कर देना है और फिर उसको उसमें से लेस कर देनी है वो अमोर्टाइजेशन जो रिसर्च एंड डेवलपमेंट की हुई है। जिस तरह से लेट सपोज फिफ्टी थाउजेंड रुपीज का रिसर्च एंड डेवलपमेंट का एक्सपेंस था, अब क्योंकि रिसर्च एंड डेवलपमेंट का एक्सपेंस जो है वो एक हैवी एक्सपेंस होता है और ऑर्गेनाइजेशन उसको एक दफा ही अगर लेस करेगी तो ऑर्गेनाइजेशन के पास जो है एक, एक दफा ही बहुत बड़ा लॉस आ जाएगा और वो लॉस जो है वो रियलिस्टिक लॉस भी नहीं होगा, वो इस रिसर्च एंड डेवलपमेंट की वजह से होगा। तो इस चीज को ओवरकम करने के लिए ऑर्गेनाइजेशन क्या करती है कि पहले इस पूरे पचास हजार को जो कि रिसर्च एंड डेवलपमेंट का है इस सारे को एड बैक कर देगी net operating profit after tax में या नो पैट में। उसके बाद जितने सालों के लिए एक्सपेंस है, लेट सपोज कि ये जो रिसर्च एंड डेवलपमेंट एक्सपेंस है ये दस सालों के लिए एक्सपेंस है, तो ऑर्गेनाइजेशन अब इस पचास हजार को अमोर्टाइज करेगी दस साल की बेसिस पे, जो कि आ जाएगा फाइव थाउजेंड रुपीज। तो अब ऑर्गेनाइजेशन हर साल पांच हजार रुपए को ऑपरेटिंग प्रॉफिट में से लेस करेगी। तो ये था रिसर्च एंड डेवलपमेंट का तरीकाकार। तो इस तरह से आज की इस वीडियो में हमने जाना कि Economic Value Added क्या है, ऑर्गेनाइजेशन Economic Value Added को क्यों इस्तेमाल करती है और Economic Value Added किस तरह से कैलकुलेट की जा सकती है।